जंगा पुलिस ने एक संसनी खेज मामले का खुलासा करते हुए खुद की हत्या का नाटक करने वाले युवक को गिरिफतार किया है हत्या का नाटक करने वाला युवक परीजनों और पुलिस को पूरी रात हलकान कर दिल्ली के लिए भाग लिया था तफ्तीस में लगी पुलिस ने शुकरवार को उसे घर लोटते समय नई बाजार से ग्रिफतार कर लिया जिसके संबंद में एसपी नौर्थ मनुस कुमार अवस्ती ने बताया कि बिलवा गाओं का रहने वाला 28 वर्सी अमित और फुसनी देवल ने बीते मंगलवार की रात खुद की हत्या होने का नाटक कर अपनी मुवाइल से एक फोटो वाइरल किया था जिससे लेकर पुलिस पूरी रात परिशान रही पुलिस तफ्तीस में पता चला कि अमित जिन्दा है और दिल्ली जा रहा है पुलिस विवक को हिरासत में लेने के लिए लगातार उसका मुवाइल लोकेशन ट्रेस कर रही थी उसका लोकेशन मुंबई रूट पर भूपाल में मिला था मुवाइल आउन होती ही पुलिस का दबाव बरता देख अमित अपने घर लोट रहा था कि पुलिस को जानकारी मिली कि वा थाना छेतर के नई बाजार पहुच गया है इस जौरान थाना ध्यक्ष संजे कुमार मिश्रा ने अपने हम राही उपने रिक्षक विज़यादों वा सिपाहियों के साथ अमित को नई बाजार से धर दब उचा उन्होंने बताया कि अमित का अपनी पत्नी से कुछ अनबन चल रहा था जिससे पीछा चुडाने के लिए उसने यह नाटक किया था अमित और फसनी देवल को पुलिस ने ग्रफतार कर संबंधित धाराओं में जील भीज दिया है जिसके संबंध में गुर्यकपूर नियूस से दुर्भास पर बात करते हुए एस पी नौर्थ मनुष कुमार अवस्ती ने बताया लिए खाने पर जबाये पो पुलिस एक्टिव होई और उसमें सीडियार से इनौलिसिस की गई उसकी आधार पे उसकी जानकारी मीदी और उसको वाट्सअप मेसेज किये गया तो वेश गंडे बाद उसने रप्लाई किया और जैसे ही उसका फोन आन हुआ तो उसकी लोकेशन पर इस पर से पुलिस ने उसको पकड़ गया उसको गिरफार किया गया रहे और समचित धाराओं में उसका चलानी किया